ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के रिपोर्ट्स चौंकाने वाले हैं। अगर आप देखते हैं February 2022 को कॉम्पैक्ट वाहन में स्विफ्ट, सेलेरियो, इग्निस, बलेनो और डिजायर जैसे मॉडल जो कि इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा पसंद किए जाते थे, इन मॉडल्स की बिक्री फरवरी में 3.38% घटकर सतहत्तर हज़ार सात सौ पचानवे यूनिट रह गई है, जो February 2021 में 80,517 यूनिट थी। यानी कि देश की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी मारुति सुजुकी की फरवरी मंथ में भी अगर आप देखते हैं तो सेल्स रिपोर्ट्स बताती हैं कि बिक्री कम हुई है। और इसके बाद बात करते हैं उन कारों के आंकड़े, उन कंपनियों की इंफॉर्मेशन जिनका यहाँ पर फॉल यानी डाउन हुआ है या इसके अलावा अप हुआ है। विभिन्न कंपनियों के बारे में फुल रिपोर्ट्स आ चुकी है। तो सबसे पहले आपको हम यहाँ पर बताते हैं महिंद्रा के बारे में। तो महिंद्रा एंड महिंद्रा ने मंगलवार को फरवरी में उसकी कुल बिक्री का जो रिकॉर्ड दिया है उसके अनुसार चौवन हज़ार चार सौ पचपन यूनिट सेल की हैं, जो कंपेयर करते हैं February 2021 से तो 89% ग्रोथ हुई है। आप यहां पर यह आंकड़ा नोट कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट में हम आपको बताने वाले कि आखिर ऐसे क्या फैक्टर्स हैं जो कंपनी मार्केट में सबसे ज़्यादा सेल्स करती थी। डे बाय डे आप कह सकते हैं मंथली बेसिस पर भी उसकी सेल्स डाउन जा रही है, पिछले कई मंथ से हम यहाँ पर देख रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर महिंद्रा की बिक्री जहाँ पर 89% ग्रोथ हुई है, वहाँ पर नेक्स्ट हम बात करेंगे होंडा गाड़ी की। तो होंडा की घरेलू बाजार में थोक बिक्री 2022 के दौरान 23% डाउन हुई, केवल इकहत्तर सौ सतासी यूनिट रही, जो पिछले वर्ष सेम टाइम में 9,324 यूनिट थी। यानी February 2022 में होंडा कार्स को भी यहाँ पर माइनस हुआ है 23% का। इसके बाद नेक्स्ट है आपके हुंडई मोटर्स की बात करें तो हुंडई मोटर्स इंडिया ने मंगलवार को कहा है कि फरवरी में उसकी कुल बिक्री सालाना आधार पर यानी ईयरली बेस्ड पर 14% घटकर तिरपन हज़ार एक सौ उनसठ इकाई रह गई है। और हुंडई मोटर इंडिया ने एक बयान में कहा है कि कंपनी ने पिछले साल इसी महीने में इकसठ हज़ार आठ सौ यूनिट सेल की थी, जो केवल अब तिरपन हज़ार एक सौ उनसठ यूनिट हुई हैं। यानी सीधा-सीधा आप कह सकते हैं February 2022 में 14.6% हुंडई मोटर्स का भी मार्केट डाउन हुआ। इसके बाद आते हैं टाटा मोटर्स पर, तो देखते हैं क्या टाटा परसेंट की ग्रोथ हुई या नहीं हुई है। तो दोस्तों टाटा मोटर्स ने मंगलवार को जो बयान जारी किया है उसके अनुसार कुल घरेलू बिक्री सालाना आधार पर 27% बढ़कर तिहत्तर हज़ार आठ सौ पिचहत्तर यूनिट रही। यानी महिंद्रा मोटर्स के बाद आप कह सकते हैं जो सबसे बड़ा खिलाड़ी मार्केट में रहा वो है टाटा मोटर्स, 27% की ग्रोथ के साथ में। और कंपनी ने फरवरी में 2021 में जहां अट्ठावन हज़ार तीन सौ छियासठ यूनिट सेल की थी, वो February 2022 में पहुंच चुकी हैं तिहत्तर हज़ार आठ सौ पिछहत्तर पर। यानी सीधा-सीधा पिछले कई मंथ से टाटा मोटर्स की भी ग्रोथ जबरदस्त चल रही है।
और दोस्तों उसके यात्री वाहन की बिक्री बढ़ी है 47%, यानी जो हम पर्सनल यूज के वाहन लेते हैं वहां पर तो बहुत बड़ी छलांग लगाई है टाटा मोटर्स ने, 47% की छलांग, जो पिछले साल थी 27,225 यूनिट, अब 39,981 यूनिट हो चुकी है। इसके बाद कुछ और कंपनियों के सेल्स फिगर भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी रहना चाहते हैं ऑटोमोबाइल्स वर्ल्ड की हर नई हलचल से अपडेट, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, प्रेस कीजिए बेल का आइकॉन भी, ऑल नोटिफिकेशन सेट कीजिए ताकि हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। अब बात करते हैं इंडियन ऑटोमोबाइल्स में ऑटोमोबाइल्स वर्ल्ड के अन्य प्लेयर्स के बारे में। नेक्स्ट है आपकी निशान इंडिया। तो निशान इंडिया की थोक बिक्री फरवरी में 57% बढ़कर छह हज़ार चार छह सौ बासठ यूनिट हो चुकी है। कंपनी ने पिछले महीने घरेलू बाजार में 2456 यूनिट की बिक्री की, 4206 इकाइयों का निर्यात किया। तो टोटल मिलाकर यहाँ पर निशान इंडिया भी बेनिफिट में रहा है। इसके बाद एस्कोडा ऑटो की बात करें तो फरवरी में उसकी बिक्री में 5 गुना से अधिक की बिक्री हुई है। ये 4503 यूनिट रही, जो पिछले साल थी केवल आठ सौ तिरपन। तो कुल मिलाकर फरवरी 2022 में इंडियन ऑटोमोबाइल्स में सभी कंपनियों का ये रहा सेल्स फिगर। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे कि इस गाड़ी की कितनी सेल हुई, किस गाड़ी ने मचाया कितना धमाल, एसयूवी या फिर रही हैचबैक आगे सेल्स में। तो ऑल डिटेल्स के लिए इंतजार कीजिए वीडियो का, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और साथ ही शेयर भी कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स को ऑटोमोबाइल्स अपडेट। नमस्कार दोस्तों।